ओम शांति। Good morning. आज हम बाबा के सोलह तारीख के महावाक्य सुनेंगे। दीपावली, नया वर्ष, भाई दूज, सारे त्योहार उमंग और उत्साह के साथ पूरे हुए। आज कोई त्योहार है? आज सतगुरुवार है। हमारा हर रोज त्योहार है। हम हर रोज उमंग और उत्साह में हैं। इसलिए बाबा कहता है ब्राह्मणों की तो हर घड़ी नई है, क्या दिन नहीं, हर घड़ी नई है। तो जैसे वो दुनिया वाले लोग ये पांच दिन एंजॉय करेंगे, खाएंगे पिएंगे, उमंग और उत्साह में रहेंगे, और पांच दिन के बाद जैसे थे वैसे वही चेहरे पर पीलापन दिखाई देगा, संबंधों में कड़वाश दिखाई देगी, थके हुए दिखाई देंगे। लेकिन हम ब्राह्मण बच्चे हमेशा मिठाई खाते और खिलाते रहते हैं। मुख मीठा है, संबंधों में मधुरता है, इसलिए हर रोज मिठाई खाते हैं, एक दिन नहीं खाते हैं। और जहाँ बाबा की इस अनगिनत शक्तियाँ, ज्ञान खजाना हमारे पास इतना अविनाशी धन है, प्राप्तियाँ हैं, तो उस प्राप्ति की हमें हमेशा खुशी है। अप्राप्त नहीं कोई वस्तु हम ब्राह्मणों के खजाने में। वो ब्राह्मण आत्मा मैं हूँ जो सभी खजानों से संपन्न है। तो एक दिन फटाका फोड़ेंगे, हम तो रोज खुशी में, उमंग और उत्साह में हैं ही हैं। तो आज भी हमारी दीपावली भी है, नया वर्ष भी है, क्योंकि उमंग और उत्साह है। तो दीपावली के इन दिनों में हमको किसकी याद आती है? अपनी स्वर्णिम दुनिया, जहां हर दीपक जगा हुआ होगा, हर घर मंदिर होगा। वही स्वर्णिम भारत अभी कंगाल बना है। इस कंगाल भारत को हमें फिर से हीरे जैसा बनाना है। तो आज बाबा ने वही कहा है, तो इसको हीरे जैसा बनाना है, पावन बनाना है। उस नए झाड़ की हम सैपलिंग लगा रहे हैं। तो बाबा आकर के जो ये कर्तव्य कर रहे हैं, तो बाबा के इस कर्तव्य में हमें भी मददगार बनना है इस गवर्नमेंट के कार्य में। ऐसे बाबा ने हमारे कर्तव्य की हमें स्मृति दिलाई है।
मुरली का सार है, मीठे बच्चे, भारत जो हीरे जैसा था, पतित बनने से कंगाल बना है। इसे फिर पावन हीरे जैसा बनाना है। मीठे दैवी झाड़ का सैपलिंग लगाना है। प्रश्न है, बाप का कर्तव्य कौन सा है? जिसमें बच्चों को मददगार बनना है। कौन सा कर्तव्य है हमारा? सारे विश्व पर एक डीटी गवर्नमेंट स्थापन करना, अनेक धर्मों का विनाश। और एक सत्य धर्म की स्थापना। यही बाप का कर्तव्य है। तुम बच्चों को इस कार्य में मददगार बनना है। ऊंच मर्तबा लेने का पुरुषार्थ करना है। ऐसे नहीं सोचना है कि हम स्वर्ग में तो जाएंगे ही। समझा? मर्तवे का पुरुषार्थ करना है। गीत है, तुम ही हो माता पिता तुम ही हो। ओम शांति। दुनिया में मनुष्य गाते हैं, तुम मात पिता हम बालक तेरे, परंतु किसके लिए गाते हैं ये नहीं जानते हैं। बाबा ने कहा ये भी वंडरफुल बात है ना, गा भी रहे हैं, पुकार भी रहे हैं और जानते नहीं हैं। बाबा ने कहा वो तो सिर्फ कहने मात्र कह देते हैं, या भगवान है जो भी गाया कहने मात्र कह देते हैं। तुम बच्चों की बुद्धि में है कि बरोबर ये मात पिता कौन है, हमने तो जाना है ना। ये परम धाम का रहवासी है। परम धाम एक ही है। सतयुग को परम धाम नहीं कहा जाता। सतयुग तो यहाँ ही होता है, परम धाम तो परे से परे धाम है, तो सतयुग तो यहाँ ही होता है। सतयुग को तो यहाँ, सतयुग तो यहाँ होता है ना, परम धाम में रहने वाले तो हम सब हैं। तुम जानते हो हम आत्माएं परम धाम निर्वाण देश से आती हैं इस साकार सृष्टि में। फिर बाबा कहता है स्वर्ग भी कोई ऊपर तो है नहीं, आते तो तुम परम धाम से हो। तुम बच्चे अब जानते हो कि हम आत्माएं शरीर द्वारा पार्ट बजा रहे हैं, कितने जन्म लेते हैं, कैसे पार्ट बजाते हैं, ये सब तुम जानते हो। वो तो है दूर देश का रहने वाला, आया देश पराए। अब पराया देश क्यों कहा जाता है?
हम्म, रावण का देश है। तुम भारत में आते हो ना, परंतु पहले पहले तुम बाप के स्थापन किए हुए स्वर्ग में आते हो। आत्मा जब ऊपर से आई तो कहाँ आती है? <clears throat> तब हमारा अपना राज्य होता है, अपना देश है वो, बाप का स्थापन किया हुआ। तो बाबा ने कहा तुम बाप के स्थापन किए हुए स्वर्ग में आते हो, फिर वही नर्क बन जाता है, रावण राज्य हो जाता है। अनेक धर्म, अनेक गवर्नमेंट हो जाती है। फिर बाप आकर के एक राज्य बनाते हैं। अभी तो बहुत गवर्नमेंट है, कहते रहते हैं कि सब मिलकर के एक हो जाए। तो बाबा कहता है अब सब मिलकर एक हों, ये हो, हो कैसे सकता है? सोचते जरूर हैं, लेकिन सब मिलकर के एक हों, ये कैसे हो सकता है?
ड्रामा में होती नहीं।
पाँच हजार वर्ष पहले भारत में एक गवर्नमेंट थी। World almighty authority Lakshmi Narayan थे। विश्व में राज्य करने वाली और कोई अथॉरिटी नहीं थी। इसलिए कहते हैं, तो बाबा ने कहा और कोई अथॉरिटी नहीं, सब धर्म एक धर्म में आ नहीं सकते। अब बाप कहते हैं हम और सबका विनाश कराए, एक आदि सनातन डीटी गवर्नमेंट स्थापन कर रहे हैं। दूसरे जितने भी हैं उन सबका विनाश। और बाबा ने क्या स्थापन किया? दैवी राजधानी डीटी गवर्नमेंट। तो बाबा कहते हैं तुम भी ऐसे कहते हो ना, सर्वशक्तिवान वर्ल्ड ऑलमाइटी अथॉरिटी के डायरेक्शन अनुसार हम भारत में एक डीटी गवर्नमेंट का राज्य स्थापन कर रहे हैं। डीटी गवर्नमेंट के सिवाय और कोई एक गवर्नमेंट होती नहीं। जब दैवी दुनिया थी तभी एक राज्य था, उसके बाद में एक गवर्नमेंट होती नहीं।
पाँच हजार वर्ष पहले भारत में अथवा सारे विश्व में क्या था? सारे विश्व में एक डीटी गवर्नमेंट थी। अब बाबा आया है विश्व की डीटी गवर्नमेंट फिर से स्थापन करने। हम बच्चे उनके मददगार हैं। बाबा ने कहा ये राज भी गीता में है। ये है रुद्र ज्ञान यज्ञ। रुद्र निराकार को कहा जाता है। बाबा ने कहा कृष्ण को नहीं कहेंगे, रुद्र नाम है ही निराकार का। बहुत नाम सुन मनुष्य समझते हैं रुद्र अलग है और सोमनाथ अलग है। ढेर के ढेर नाम है ना, तो फिर उसको अलग समझ लेते हैं। आज बाबा का एक ही बात चल रहा है, फिर से बाबा आया तो अब क्या करना है? एक डीटी गवर्नमेंट स्थापन होनी है। सिर्फ इसमें खुश नहीं होना है, हम तो स्वर्ग में जाएंगे, समझा? तो क्या करना है? देखो, फिर समझा रहा है बाबा, देखो नर्क में भी मर्तबे के लिए कितना माथा मारते हैं। हर एक को क्या चाहिए? स्टेटस चाहिए। सेकंड क्लास में से फर्स्ट नंबर का चाहिए, ए ग्रेड में आ जाए। तो बाबा ने कहा यहाँ नर्क में कितना माथा मारते हैं, एक तो मर्तबा मिलता है और दूसरा, जब मर्तबा ऊंचा होगा तो दूसरा क्या होगा? बाबा ने कहा एक तो मर्तबा मिलता है, दूसरा फिर कमाते भी बहुत हैं। भक्तों के लिए तो एक भगवान होना चाहिए, नहीं तो भटकेंगे। यहाँ तो सबको भगवान कह देते हैं, कृष्ण भी भगवान है तो राम भी भगवान, तो शिव भी भगवान, तो भी भगवान, मैं भी भगवान, समझा? सबको भगवान कह देते हैं, अनेकों को अवतार मानते हैं। बाप कहते हैं मैं तो एक ही बार आता हूँ। वो भले कहें, लेकिन बाप कहते हैं मैं तो एक ही बार आता हूँ। गाते भी हैं पतित पावन आओ।
सारी दुनिया पतित है, उसमें भी, सारी दुनिया में भी बाबा ने कहा सबसे ज्यादा भारत पतित है। भारत ही कंगाल, भारत ही हीरे जैसा था। तुमको नई दुनिया में राजाई मिलनी है। तो बाप समझाते हैं कि कृष्ण को भगवान कह नहीं सकते। भगवान तो एक निराकार परम पिता परमात्मा को ही कहा जाता है, जो जन्म मरण रहित है। मनुष्य तो कह देते हैं वो जन्म मरण रहित, उसको कह देते हैं तुम भी भगवान हम भी भगवान, बस यहाँ आए हैं मौज करने। सुना उल्टा ज्ञान, तुम भी भगवान हम भी भगवान, भगवान यहाँ क्यों आए हैं सृष्टि पर? मौज करने, खाओ पियो मौज करो। बड़े मस्त रहते हैं। बस जिधर देखता हूँ तू ही तू है, तेरी ही रंगत है, हम भी तुम और तुम भी हम। बाबा ने कहा बस ऐसे कहते डांस करते रहते हैं। हजारों उनके फॉलोअर्स हैं। बाप कहते हैं भक्त भगवान की बंदगी करते हैं, भक्ति में भावना से पूजा करते हैं। बाबा कहते मैं उन्हें साक्षात्कार करा देता हूँ। भगवान भावना का भाड़ा देता है, साक्षात्कार करा देता हूँ। परंतु राज कौन सा है? साक्षात्कार करा दिया उनको, परंतु उसे पाप नहीं कट सकते, उससे बाप नहीं मिलेंगे, वही पूरी होगी। तो बाबा ने कहा परंतु वो मेरे से नहीं मिलते। सुना, उनकी भावना मैंने पूरी की, लेकिन वो मेरे से नहीं मिलते। मैं तो स्वर्ग का रचयिता हूँ, ऐसे नहीं कि उन्हों को स्वर्ग का वर्षा देता हूँ। भगवान तो एक ही है। बाप कहते हैं सब पुनर्जन्म लेते लेते अबला बन गए हैं।
अब मैं परम धाम से आया हूँ, मैं जो स्वर्ग स्थापन करता हूँ फिर उसमें मैं नहीं आता हूँ। सुना, अब ये दुनिया ऐसी बनी, मैं परम धाम से आता हूँ, लेकिन जो दुनिया स्थापन करता हूँ <coughs> मैं नहीं आता हूँ। तो बाबा ने कहा, बहुत मनुष्य कहते हैं हम निष्काम सेवा करते हैं, लेकिन
कोई करते नहीं, एक बाप के सिवाय कोई नहीं करता।
बाबा ने कहा परंतु चाहे न चाहे फल तो मिलना ही है। भले वो निष्काम भावना से सेवा करें, लेकिन कर्म किया ना, हर कर्म का फल है। इसलिए बाबा ने कहा चाहे या ना चाहे, लेकिन फल तो मिलना ही है। तो निष्फल नहीं हुआ ना, निष्काम नहीं हुआ ना उनका। दान करते हैं तो फल जरूर मिलेगा ना। तुम शाहूकार बनते बने हो क्योंकि पास्ट में दान पुण्य किया है। अब तुम पुरुषार्थ करते हो, जितना पुरुषार्थ करेंगे उतना भविष्य में ऊंच पद पाएंगे। अभी तुम्हें अच्छे कर्म सिखलाए जाते हैं भविष्य जन्म जन्मांतर के लिए। क्या अभी के कर्म हमारे ऐसे संस्कार में जाएंगे भविष्य जन्म जन्मांतर के लिए। मनुष्य करते हैं दूसरे जन्म के लिए, फिर कहेंगे पास्ट कर्मों का फल है। सतयुग त्रेता में ऐसे नहीं कहेंगे। कर्मों का फल 21 जन्मों के लिए अभी तैयार किया जाता है। सुना, कर्मों का फल 21 जन्मों के लिए अभी तैयार किया जाता है। पूछो अपने आप से कैसा तैयार कर रहे हैं, कैसा तैयार कर रहे हैं 21 जन्मों का। वो एक जन्म के लिए कैसा तैयार करते हैं। तो बाबा ने कहा संगम युग के पुरुषार्थ की प्रारब्ध 21 पीढ़ी चलती है। सन्यासी ऐसे कह न सके।
हम तुम्हारी ऐसी प्रारब्ध बनाते हैं जो तुम 21 जन्म सुखी रहेंगे। अच्छा व बुरा फल तो भगवान को देना है ना। तो एक ही भूल हुई है, जो भूलें तो बहुत की हैं, लेकिन फिर आज बाबा ने एक बात को याद किया, एक ही भूल हुई है। भूल कौन सी?
आपका बदले बच्चे का नाम।
अभी दूसरी पॉइंट पर चला गया बाबा। एक ही भूल हुई है, कौन सी भूल है? सर्वव्यापी से बाहर आओ, और कोई भूल है?
के बदले बच्चे का नाम।
हाँ, बाप के बच्चे बदले बच्चे का नाम डाल दिया। बाबा ने कहा एक ही भूल कर दी है जो कल्प की आयु लंबी कर दी है। बहुत हैं जो कहते हैं कि पाँच हजार वर्ष का कल्प है, समझा? पाँच हजार वर्ष का भी मानने वाले हैं, पर कम है, वो मानने वाले ज़्यादा।
ज्यादा है।
यहाँ की बातें सुनी होंगी। नहीं, बाबा ने कहा तुम्हारे पास मुसलमान आए थे, बोले कल्प की आयु बरोबर पाँच हजार वर्ष है। यहाँ की बातें सुनी होंगी। चित्र तो सबके पास जाते हैं, सो भी सब मानेंगे थोड़े। भले गए ज्ञान सुना, सब मानेंगे थोड़े। तुम जानते हो हम रुद्र ज्ञान यज्ञ रचते हैं। तो बाबा कहते हैं इसमें सहज राजयोग सिखलाया जाता है, जिससे ये विनाश ज्वाला प्रज्वलित हुई है। कृष्ण की आत्मा अब अंतिम जन्म में शिव बाबा से वर्षा ले रही है, यहाँ बैठी है। <clears throat> समझा? <clears throat> यहाँ बैठी है, बाबा अलग और ये अलग हैं। शिव बाबा अलग है और ब्रह्मा की आत्मा अलग है, बैठे एक ही साथ हैं।
फिर बाबा ने मिसाल दिया, ब्राह्मण खिलाते हैं तो आत्मा को बुलाते हैं ना, फिर वो आत्मा ब्राह्मण में आकर के बोलती है। तीर्थों पर भी खास जाकर बुलाते हैं। अब आत्मा को कितना समय हो गया है, फिर वो आत्मा कैसे आती है, क्या होता है, बोलती है मैं बहुत सुखी हूँ, फलाने घर में जन्म लिया। तो बाबा ने कहा ये क्या होता है? आत्मा आई, आत्मा ने आकर के बोला, वो बातचीत सामने में करते हैं, वो तो राइट है ना, करते हैं। तो बाबा ने कहा ये क्या होता है? क्या हम्म नहीं, बाबा ने आत्मा के लिए ही कहा है। <clears throat> बाबा ने कहा क्या आत्मा निकल कर आई? जहाँ शरीर से यहाँ आकर के बोल रही है तो उस शरीर को छोड़ कर के यहाँ आई नहीं। बाप समझाते हैं ये तो बाप भावना का भाड़ा देते हैं, समझा? साकार में मम्मा बाबा थे तो भी सेंटर्स पर कितनों कितना बारी मम्मा की आत्मा आकर के डायरेक्शन देती थी। मम्मा तो मधुबन में बैठी, तब तो अव्यक्त नहीं हुई थी, साकार थी। तो बाबा ने ये क्या राज समझाया? भावना का भाड़ा देते हैं और वो खुश हो जाते हैं। ये भी ड्रामा में राज है। बोलते हैं तो पार्ट चलता है, कोई ने नहीं बोला तो नोंद नहीं है। बाप की याद में रहो तो विकर्म विनाश होंगे, अन्य कोई भी उपाय नहीं है। हर एक को सतो रजो तमो में आना ही है। बाप कहते हैं तुमको नई दुनिया का मालिक बनाता हूँ।
तुम्ही हो माता पिता तुम्ही हो, तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही हो। तुम्ही हो माता पिता तुम्ही हो, तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही हो। तुम्ही हो साथी, तुम्ही सहारे, कोई न अपना सिवा तुम्हारे। तुम्ही हो साथी, तुम्ही सहारे, कोई न अपना सिवा तुम्हारे। तुम्ही हो नैया, तुम्ही खेवैया, तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही हो। तुम्ही हो माता पिता तुम्ही हो, तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही हो। जो खिल सके ना वो फूल हम हैं, तुम्हारे चरणों की धूल हम हैं। जो खिल सके ना वो फूल हम हैं, तुम्हारे चरणों की धूल हम हैं। दया की दृष्टि सदा ही रखना, तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही हो। तुम्ही हो माता पिता तुम्ही हो, तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही हो।
ओम शांति।
तो बाबा ने कहा, मैं फिर से परम धाम से पुरानी दुनिया पुराने तन में आता हूँ। लास्ट में वाक्य था ना कि तुमको नई दुनिया का मालिक बनाता हूँ। ये पूज्य था, पुजारी बना, फिर पूज्य बनता है। तत्त्वम तुमको भी बनाता हूँ। पहला नंबर पुरुषार्थी ये है। तब तो मातेश्वरी पिताश्री कहते हो ना, बाप भी कहते हैं तुम भी तख्त नशीन होने का पुरुषार्थ करो। किस किस ने लक्ष्य रखा है तख्त नशीन का? हाथ खड़ा करो तो। बाप कहते हैं तख्त नशीन बनने का पुरुषार्थ करो, तो किस किस का लक्ष्य है? हाथ ऊंचा करो। हाँ, લક્ષ્ય છે તો મહેનત ચોક્કસ કરશે। લક્ષ્ય નહીં હોય ઠીક છે, બનાશે તો ઠીક, नहीं बनाए तो ठीक। समझा? अगर ल, उसको लक्ष्य नहीं कहते हैं, जो पुरुषार्थ नहीं चलता है, लक्ष्य होता है तो पुरुषार्थ चलता है। वो संकल्प है कि हाँ हमें लक्ष्मी नारायण बनना है। बच्चे जब लक्ष्य ले लेते हैं मुझे फर्स्ट में आना ही है, देखो कितनी मेहनत करते हैं। और मम्मा बाबा का लक्ष्य था तो मम्मा बाबा उसमें गए ना, उस फर्स्ट ग्रेड में। दादियों ने लक्ष्य रखा तो गए ना। बाप भी कहते हैं कि तुम तख्त नशीन बनने का पुरुषार्थ करो। ये जगतम्बा सबकी कामना पूर्ण करती है। माता है तो फिर पिता भी होगा, और जब माता पिता हैं तो बच्चे भी होंगे।
बच्चे भी हो।
तुम सबको रास्ता बताते हो, सबकी मनोकामनाएं, सब मनोकामनाएं तुम्हारी पूरी होती हैं सतयुग में। सब मनोकामनाएं। हाँ? बाबा कहते हैं, सुनना, बाबा कहते हैं घर में रहते भी यदि पूरा योग लगाएं तो यहाँ वालों से ऊंच पद पा सकते।
आगे जा पूरा योग लगाए तो।
समझा? चैलेंज स्वीकार करो। घर में रहते भी अच्छा योग लगाएं तो यहाँ रहने वालों से ऊंच पद पा सकते हैं। बांधेलियां तो बहुत हैं, क्या कितनी लगन से बाबा को याद करती हैं। अब बाबा कहता है, रात को भी होम मिनिस्टर को समझा रहे थे ना कि इसके लिए कोई उपाय निकालना चाहिए जो इन अबलाओं पर अत्याचार ना हो।
परंतु जब दो चार बार सुने तब उनके ख्याल में आए ना, कहाँ कोई आया होगा, तकदीर में होगा तो मानेंगे। ये पेचीला ज्ञान है ना। सिख धर्म वालों को भी पता पड़े तो समझें, मनुष्य से देवता किए करत न लागी वार, ये किसने कहा है? तो ग्रंथ का ना, उनके ग्रंथ साहिब का। तो ये कहा किसने? एक ओंकार सतनाम करता पुरुष, ये उनकी महिमा है ना। अकाल मूर्त ब्रह्म तत्व उनका तख्त है। कहते हैं ना, फिर उससे बाबा को याद आया गीत, कहते हैं ना ब्रह्म तत्व तो उनका तख्त है। फिर गीत याद आया, ये कहते हैं ना, कौन सा गीत आया होगा? छोड़ भी दे आकाश सिंहासन। तो सिंहासन छोड़कर आओ। बाप बैठ समझाते हैं, सारी सृष्टि के आदि मध्य अंत को जानते हैं। ऐसे नहीं कि हर एक की दिल को जानते हैं। क्या जानता है? सारी सृष्टि के आदि मध्य अंत को जानते हैं, हर एक के दिल को नहीं जानते हैं। भगवान को याद करते हैं कि सदगति में ले जाओ। बाबा कहते हैं, मैं वर्ल्ड ऑलमाइटी डीटी गवर्नमेंट की स्थापना कर रहा हूँ। ये जो पार्टीशन हुए हैं ये सब निकल जाएंगे, फिर क्या होगा? अखंड भारत हो जाएगा। है तो भारत ही सारे विश्व में, उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। तो बाबा ने कहा ये सब निकल जाएंगे। हमारे देवी देवता धर्म के जो हैं उनका ही कलम लगाना है। झाड़ तो बहुत बड़ा है, उनमें मीठे ते मीठे हैं देवी देवताएं, उनका फिर सैपलिंग लगाना है।
देवी देवता।
अन्य धर्म वाले जो आते हैं वो कोई सैपलिंग थोड़ी लगाते हैं। अच्छा, आज सतगुरुवार है, समझा? बाप कहते हैं सतगुरुवार, सतगुरु कहते हैं बच्चे श्रीमत पर चलकर पवित्र बनो तो साथ ले चलूं।
जैसे लौकिक में भी बच्चे को कहते हैं ना, गंदा उंदा, ये ऐसे हो करके आओ ना, तुम ये काम पूरा करके आओ तो तुमको मैं ले चलूं। तो बाबा भी क्या कह रहा है, तुम श्रीमत पर चलकर पवित्र बनो तो साथ ले चलूं। फिर चाहे मखमल की रानी बनो, चाहे रेशम की नानी रानी बनो, वर्षा लेना है तो वर्षा लेना है तो मेरी मत पर चलो। सुना? और भगवान की श्रीमत तो आंख खोलो तब से आंख बंद करो, हर संकल्प हर हर कर्म के लिए बाबा की श्रीमत है। कितना श्रीमत का पालन करते होंगे? पाँच परसेंट में होंगे। श्रीमत का कितना पालन करते हैं? मैं तो पाँच परसेंट की बात कर रही हूँ, हंड्रेड परसेंट नहीं। तो बाबा ने कहा, याद से ही तुम अपवित्र से पवित्र बन सकेंगे। अच्छा, बाप दादा और मीठी मम्मा के सिकी लदे बच्चों को याद, प्यार और सलाम मालेकम। हम बाबा को क्या जवाब देंगे? मालेकम सलाम। आज बाबा ने याद प्यार दी है, फिर हम अपनी रीति से बाबा को याद प्यार देंगे। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा की पहली पॉइंट है, संगम युग के पुरुषार्थ को पुरुषार्थ की प्रारब्ध इक्कीस जन्म चलनी है। ये बात स्मृति में रख श्रेष्ठ कर्म करने हैं। ज्ञान दान से अपनी प्रारब्ध बनानी है। दूसरी पॉइंट है, मीठे दैवी झाड़ का सैपलिंग लग रहा है, इसलिए अति मीठा बनना है।
वरदान है ब्राह्मण जन्म की विशेषता और विचित्रता को स्मृति में रख सेवा करने वाले साक्षी भव। ये ब्राह्मण जन्म दिव्य जन्म है। साधारण जन्मधारी आत्माएं, ये ब्राह्मण जन्म है दिव्य जन्म। साधारण जन्मधारी आत्माएं अपना बर्थडे अलग अलग मनाती, मैरिज डे, फ्रेंड्स डे अलग मनाती, लेकिन आपका बर्थडे भी वही है तो मैरिज डे भी वही है, mother day, father day, engagement day सब एक ही है। जिस दिन बाबा का बने जन्म हुआ वो बर्थडे हो गया, उसी दिन बाबा के साथ एंगेजमेंट हो गई। बाबा हम तेरे समर्पित बुद्धि से निर्णय कर लिया तो मैरिज डे हो गया, तो मैं फादर डे और मदर डे हो गया। अभी तो दुनिया में कितने डे मनाते हैं, इतने छोटे छोटे बच्चे हाँ आकर के आज ये डे है, आज फलाना डे है। क्या है लोगों के अंदर में ज्ञान तो है नहीं, शक्ति नहीं है, इसलिए कोई ना कोई कहार कारण ढूंढ लेते हैं, उसमें एंजॉय करते हैं। तो बाबा ने कहा सब एक ही है क्योंकि आप सबका वायदा है। वायदा क्या है? एक बाप दूसरा ना कोई। तो इस जन्म की विशेषता और विचित्रता को स्मृति में रख सेवा का पार्ट बजाओ। सेवा में एक दो के साथी बनो, लेकिन साक्षी होकर साथी बनो, नहीं तो लगा हो जाएगा। साक्षी होकर साथी बनो। जरा भी किसी में विशेष झुकाव न हो। स्लोगन है, बेपरवाह बादशाह वो है जिसके जीवन में निर्माणता की अथॉरिटी का बैलेंस हो।
इसमें एक मातेश्वरी जी की पॉइंट है, आत्मा परमात्मा के में अंतर भेद। आत्मा और परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मेला कर दिया जब सतगुरु मिला दलाल। तो मम्मा कहती है, जब अपन ये शब्द कहते हैं तो उसका यथार्थ अर्थ है कि आत्मा परमात्मा से बहुत काल से बिछुड़ गई है। तो दो हो गए ना, बहुत काल से बिछुड़ गई है। बहुत काल का अर्थ है बहुत समय से आत्मा परमात्मा से बिछड़ गई है। तो ये शब्द सिद्ध करते हैं, क्या सिद्ध हुआ इससे? आत्मा अलग और परमात्मा अलग, दो चीज हैं, दोनों में आंतरिक भेद है। दोनों में आत्मा और परमात्मा में रूप में भले वही भाई है, आंतरिक भेद है, परंतु दुनियावी मनुष्यों को पहचान न होने के कारण वो इस शब्द का अर्थ ऐसा ही निकालते हैं कि मैं आत्मा ही परमात्मा हूँ। परंतु आत्मा के ऊपर माया का आवरण चढ़ा होने के कारण अपने असली स्वरूप को भूल गए हैं। बोलते हैं ना, माया पर आवरण चढ़ा हुआ है। तो बाबा ने कहा, जब वो माया का आवरण उतर जाएगा फिर आत्मा वही परमात्मा बन जाएगी। ये दुनिया वाले कहते हैं आवरण आ गया है, इसके कारण उससे अलग हो गई है, उतरेगी तो आत्मा परमात्मा हो जाएगी। तो मम्मा ने कहा फिर आत्मा वही परमात्मा है, तो वो आत्मा को अलग इस मतलब से कहते हैं। दूसरे लोग फिर इस मतलब से कहते हैं कि मैं आत्मा सो परमात्मा हूँ, परंतु आत्मा अपने को भूलने के कारण दुखी हुई है। जब आत्मा फिर से अपने आप को पहचान कर शुद्ध बनती है तो फिर आत्मा परमात्मा में मिल जाती है। दो मत मम्मा ने सुनाए। पहले में क्या कहा? आवरण चढ़ गया है, वो निकलेगा तो उसमें मिल जाएगी। दूसरे में क्या कहा?
दूसरे में क्या कहा? तो उसमें मामा ने कहा जब ये शुद्ध होगी, दूसरे लोग मतलब से आत्मा सो परमात्मा मानते हैं कि अपने को आत्मा भूल गई है, भूलने के कारण दुखी है। जब खुद को समझ लेगी तो फिर परमात्मा में लीन हो जाएगी। तो वो आत्मा को अलग इस अर्थ से कहते हैं, परंतु अपन तो जानते हैं कि आत्मा परमात्मा दोनों अलग चीज़ है। ना आत्मा परमात्मा हो सकती है, ना आत्मा परमात्मा में लीन हो सकती है, और न फिर परमात्मा के ऊपर आवरण चढ़ सकता है। उन्होंने कहा ना आवरण चढ़ गया, तो परमात्मा के ऊपर न ही आप आवरण चढ़ सकता है। अच्छा, ओम शांति। आज का स्वमान है मैं सुखदेव हूँ। ब्राह्मण आत्माएं सुख के सागर के बच्चे सुख स्वरूप सुख देवा हैं। अब देखो मेरे से किसको दुख तो नहीं मिलता है, मुझे किसी को दुख देने का विचार तो नहीं आता है। हम ब्राह्मण आत्माएं कौन हैं? सुख सागर के बच्चे सुख देवा। जब दुख धाम को छोड़ चले तो ना दुख लेना है ना दुख देना है। सुख देने से दुआएं स्वतः ही प्राप्त होती हैं। पुरुषार्थ में ये दुआएं ऐड हो जाती हैं। किसी भी बात से, चाहे कर्म से, चाहे वाणी से, चाहे मनसा से, जब कोई सुख देता है तो उसकी मार्क्स ऑटोमेटिक बढ़ती है। मनसा वाचा कर्मणा किसी से भी सुख दिया तो देने वाले की मार्क्स बढ़ती है। तो सुख स्वरूप बनकर सुख दो और सुख लो। अच्छा, ओम शांति।